नमस्कार, आप देख रहे हैं आरपी समाचार। मैं हूं आपके साथ प्राची कुमारी। देश दुनिया की तमाम खबरें जानने के लिए मेरे साथ बने रहिए आरपी समाचार पर। खबर दिखेंगी सच।
नमस्कार, आप देख रहे हैं RPS समाचार। मैं हूं आपके साथ रघुनाथ प्रसाद शास्त्री। देश दुनिया की तमाम खबरें जानने से पहले आइए जानते हैं आज की ताजी और खास खबर। यूपी के आजमगढ़ में उनचास लाख रुपए हुए बरामद। शक टीईटी या चुनाव से जुड़ा हो सकता है मामला। फिलहाल पुलिस अधिकारी मौन। आपको बता दें, उत्तर प्रदेश के आजमगढ़ पुलिस को रविवार को रानी की सराय थाना क्षेत्र में कहीं से उनचास लाख रुपए हुए बरामद। 18 लोगों को लिया गया हिरासत में, जिनसे हो रही पूछताछ। यह पूरा मामला क्या है, इस बारे में पुलिस फिलहाल मौन है। शक है कि इतना सारा पैसा टीईटी या विधानसभा चुनाव से जुड़ा हो सकता है। खबर विस्तार से। उत्तर प्रदेश के आजमगढ़ जिले में रविवार को शिक्षक पात्रता परीक्षा टीईटी के दौरान लगभग उनचास लाख रुपए बरामद होने की बात सामने आई है। इसके साथ ही 18 लोगों को हिरासत में भी लिए जाने की बात कही जा रही है। सारा मामला रानी की सराय थाने क्षेत्र का बताया जा रहा है और थाने पर डीएम-एसपी के साथ आला अधिकारियों का जमावड़ा भी मौजूद रहा, लेकिन कोई कुछ बोलने को तैयार नहीं हुआ। प्रकरण टीईटी अथवा चुनाव से जुड़ा हो सकता है। रविवार को रानी की सराय थाना क्षेत्र में कहीं उनचास लाख रुपए बरामद हुए। इसके साथ ही रामपुर जिले के पांच लोगों समेत 18 लोगों को पकड़े जाने की भी बात सामने आई है। दिन भर टीईटी को संपन्न कराने में पुलिस और प्रशासन अमला जुटा रहा। देर रात थाने पर मौजूद रहे अधिकारी कोई इस बाबत जानकारी से इनकार ही करते रहे। चर्चा इस बात की रही कि सीओ लालगंज इस प्रकरण की जांच पड़ताल में जुटे हुए हैं और सब कुछ रानी की सराय थाने क्षेत्र पर हो रहा है। बरामद हुए रुपए और पकड़े गए लोगों को भी थाने में बैठाया गया। चल रही उनसे पूछताछ। Bureau report Azamgarh.
Channel को लाइक और शेयर करना ना भूलें, आइकन बेल दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे प्रत्येक जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके, जैसे कि प्रत्येक दिन का राशिफल, प्रत्येक पर्व का आर्टिकल, नई और ताजी खबरें।